Hello students, welcome to Tiwari Academy. तो आज हम अध्याय तीन की विविध प्रश्नावली का प्रश्न संख्या चार हल करेंगे। चलिए हम इसको पढ़ते हैं। अभी हमें दिया हुआ है, यदि ए तथा बी सममित आव्यूह हैं तो सिद्ध कीजिए कि A B minus B A एक विषम सममित आव्यूह होगा। तो सबसे पहले तो हम सममित आव्यूह पढ़ लेते हैं, होता क्या है। देखिए ए तथा बी सममित आव्यूह दिए हुए हैं। हम जानते हैं सममित आव्यूह होता है मतलब A dash equal to A, अर्थात हम बोल सकते हैं ए का परिवर्त आव्यूह ए के बराबर है और बी का परिवर्त आव्यूह बी के बराबर है। तो एक तरीके से ये दो समीकरण हमको पता है क्योंकि ये हमारे सवाल में दिए हुए हैं। अब हमें सिद्ध करना है कि A B minus B A एक सममित आव्यूह है। तो चलिए हम सबसे पहले सी एक आव्यूह मान लेते हैं जिसको हमने A B minus B A नाम दिया है। अब ध्यान रखते हैं कि हमें सी डैश निकालना होगा। तो सी डैश निकालेंगे तो अपने पास आ जाएगा A B minus B A का डैश। अब देखिए कुछ हम यहाँ पर अपने स्टेप पढ़ लेते हैं कौन कौन से हमने पढ़े हैं। देखिए x minus Y का डैश अपने पास होगा x dash minus Y dash और एक्स वाई का डैश अपने पास होगा वाई डैश एक्स डैश। इन दो पॉइंट्स का हमें यूज करना है। तो चलिए देखिए सी डैश हमारे पास हो जाएगा ए बी का डैश माइनस बी ए का डैश। अब देखिए सी डैश, अब हम इस प्रॉपर्टी का यहाँ पर यूज करते हैं तो देखिए अपने पास आ जाएगा B dash A dash minus A dash B dash. अब गौर से देखिए हमने प्रथम और द्वितीय समीकरण में देखा था ए डैश ए के बराबर है और बी डैश बी के बराबर है। तो चलिए ये बी हो जाएगा, ये ए माइनस ए बी हो जाएगा और आप देखेंगे तो सी डैश अगर आप माइनस कॉमन ले लें तो अपने पास आएगा A B minus B A और ये अपने पास सी के बराबर है तो सी डैश अपने पास माइनस सी आ गया। अर्थात हमने देखा था कि यदि किसी भी आव्यूह का परिवर्त उसके माइनस साइन के बराबर आ जाए तो सी एक विषम सममित आव्यूह हो जाएगा या A B minus B A यहाँ पर एक विषम सममित आव्यूह हो जाएगा। चलिए अब हम अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या पाँच। हमें इस प्रश्न में दिया हुआ है कि सिद्ध कीजिए कि आव्यूह बी डैश ए बी सममित अथवा विषम सममित आव्यूह होगा यदि ए सममित अथवा विषम सममित आव्यूह है। तो एक तरीके से इस क्वेश्चन में भी हमारे दो पार्ट होंगे। तो प्रथम पार्ट है कि यदि ए एक सममित आव्यूह है ए यदि सममित आव्यूह है तो ए डैश या ए का परिवर्त ए के बराबर ही आएगा। तो देखिए ए यदि सममित आव्यूह है तो हमें सिद्ध करना है बी डैश ए बी एक सममित आव्यूह होगा। तो देखिए सबसे पहले तो हम सी बराबर बी डैश ए बी एक आव्यूह मान लेते हैं। अब हमें सी डैश निकालना होगा, तो देखिए अपने पास आ जाएगा बी डैश ए बी का डैश। अब हमने परिभाषा में पढ़ा था ये आएगा B dash A dash B dash का डैश, तो अपने पास आ जाएगा सी डैश बराबर बी डैश ए डैश और बी डैश का डैश मतलब बी आ जाएगा। अब देखिए ए डैश तो अपना ए के बराबर है, तो यहाँ पर ए डैश की जगह ए रख दूंगा तो सी डैश बराबर बी डैश ए बी आ जाएगा और ये अपना सी के बराबर ही हो जाएगा। तो यहाँ पर अपने पास सी डैश सी के बराबर आया, इसलिए बी डैश ए बी एक सममित आव्यूह हो जाएगा। हमारा प्रथम पार्ट तो इसमें प्रूफ हो चुका है। अब हम द्वितीय पार्ट की तरफ चलते हैं। द्वितीय पार्ट में दिया हुआ था कि यदि ए एक विषम सममित आव्यूह है तो हमें सिद्ध करना होगा कि बी डैश ए बी एक विषम सममित आव्यूह होगा। तो सबसे पहले तो यदि ए एक विषम सममित आव्यूह है तो ए डैश अपना माइनस ए के बराबर आएगा, क्योंकि ये तो हमने विषम सममित आव्यूह की परिभाषा में पढ़ा है। तो अब हम बी डैश ए बी को एक आव्यूह मान लेते हैं, तो हमने डी आव्यूह मान लिया। अब हमें डी डैश निकालना होगा, तो डी डैश निकालते हैं। तो बी डैश ए बी का होल डैश आ गया, ये हो जाएगा B dash A dash B dash का डैश। अब देखिए बी डैश तो बी डैश ही रहेगा, ए डैश अपने पास माइनस ए हो जाएगा, क्योंकि देखिए अपन ने तो ये पढ़ा हुआ है, और बी डैश का डैश मतलब बी हो जाएगा, और इसको मैं minus of B dash A B लिख सकता हूँ। अब आप गौर करेंगे तो देखिए माइनस साइन यदि मैं ले लूँ तो ये डी लिखा हुआ है, तो डी डैश बराबर माइनस डी आया, अर्थात डी एक विषम सममित आव्यूह हो जाएगा, और डी यहाँ पर बी डैश ए बी के बराबर है, तो ये एक विषम सममित आव्यूह हो जाएगा। इस तरीके से हमने ये प्रश्न सिद्ध कर दिया।